हेलो एवरीवन, फ्रेंड्स, आप सभी के सामने DSSSB 2024 का हिंदी का प्रैक्टिस सेट आ चुका है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फ्रेंड्स, लगभग 35 प्लस प्रश्न हम इस वीडियो में कवर करेंगे। अगर आप DSSSB का फ्री टेस्ट देना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से हमारा ऐप है नौकरी ऐप अवश्य डाउनलोड करें और Youtube channel को सब्सक्राइब करें। हमारी वेबसाइट है W W dot Naukri aspirant dot com, यहाँ पर विजिट ज़रूर करें। कुछ पेजेस हैं टेलीग्राम, फेसबुक, इंस्टाग्राम, यहाँ पर फॉलो ज़रूर करें। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। किशोर ने मटमैला चादर ओढ़ रखा है, वाक्य में विशेषण शब्द की पहचान कीजिए। चादर, किशोर, मटमैला या इनमें से कोई नहीं। और इसका राइट आंसर होगा मटमैला। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंदर्प, पंचशर और पुष्पधनवा यह निम्नलिखित में से किसके पर्यायवाची शब्द हैं? तो ये है कामदेव की। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से रचनाकार और उनकी रचना के अनुसार कौन सा युग्म गलत है? तो बाण भट्ट की है कादम्बरी, ये सही है। वात्स्यायन कामसूत्र, मुंशी प्रेमचंद की है गोदान, तो बी आपकी गलत है, जयशंकर प्रसाद की। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस विकल्प में सभी शब्द तरंगणी शब्द के पर्यायवाची हैं? तो यह है सरिता, तटनी, निम्नगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से विलोम शब्द युग्म छाटिए। विलोम शब्द का है आपका अभिज्ञ का होगा अनभिज्ञ। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो शुद्ध वाक्य है एक हवाई जहाज दूसरे का पीछा कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह स्थान जहां विद्या ग्रहण की जाती है उसे क्या कहते हैं? देवालय, पुस्तकालय, मंदिरालय, विद्यालय। और इसका राइट आंसर होगा विद्यालय कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, देह चोर शब्द में कौन सा समास है? अधिकरण, संप्रदान, करण या संबंध। और इसका राइट आंसर होगा करण तत्पुरुष समास है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित वाक्यों में से अर्ध विराम चिन्ह का सही उदाहरण कौन सा है? तो यह है अब क्या करूं, वह रूठ कर चला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, लघुतम शब्द में विशेषण की किस अवस्था में बोधक है? मूलावस्था, उत्तरावस्था, उत्तमावस्था, कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा उत्तमावस्था। नेक्स्ट फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रही हैं तो हमारी वेबसाइट है W W dot Naukri aspirant dot com, यहाँ पर विजिट ज़रूर करें और प्ले स्टोर से हमारा ऐप Naukri Aspirant ऐप अवश्य डाउनलोड करें। यहाँ पर नोट्स पीडीएफ आपको देखने को मिल जाएंगे। फ्री नोट, नोट्स के लिए Naukri Aspirant डाउनलोड करें।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रश्न दिया गया है, अंतिम अंश और प्रथम को आपको जोड़ना है यारा लव में। देखते हैं कौन सा इसमें सही होगा। सबसे पहले तो सामाजिक जीवन में, उसके बाद है क्रोध की ज़रूरत बराबर पड़ती है, फिर उसके बाद जुड़ेगा आपका यदि क्रोध न हो तो, उसके बाद इसमें आएगा मनुष्य दूसरों के द्वारा पहुंचाए जाने वाले बहुत से, और अंतिम में होगा कष्टों की चिर निवृत्ति का उपाय ही ना कर सके। तो 20 का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से वृद्धि संधि के उदाहरण का चयन कीजिए। वृद्धि संधि ये आपकी सर्वदा प्लस एव। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए विकल्पों में से निम्नलिखित वाक्य का सही रूप चुनिए। तो यह आपका यहाँ बुखार का अच्छा इलाज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि नेहा परिश्रम करती तो परीक्षा में अवश्य उत्तीर्ण हो जाती। क्रिया का काल कौन सा है? आसन्न भूतकाल, संदिग्ध हेतु हेतु मद, अपूर्ण भूतकाल। इसका राइट आंसर होगा हेतु हेतु मद भूतकाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा बहुवचन अशुद्ध है? अशुद्ध है ये बताना है। तो इसमें होगा शुद्ध नारी नारी वृंद, ये अशुद्ध है, बाकी आपके सभी सही हैं। पाठक का होता है पाठकगण, प्रत्येक का होता है हरेक, आपका होता है आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस कृति के लिए दिनकर को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है? कुरुक्षेत्र, रश्मिरथी, उर्वशी, संस्कृति के चार अध्याय। इसका राइट आंसर होगा उर्वशी। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे अब पैसेज। हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता जनसंख्या वृद्धि रोकना है। इस क्षेत्र में हमारे सभी प्रयत्न निष्फल रहे। ऐसा क्यों है? यह इसलिए भी हो सकता है कि समस्या को देखने का हर एक का नज़रिया एक है और जनसंख्या शास्त्रियों के लिए यह आंकड़ों में एक अंबार है। अफसरशाही के लिए यह टारगेट तय करने की कवायद है। राजनीतिज्ञ इसे वोट बैंक की दृष्टि से देखता है। ये सब अपने अपने ढंग से समस्या को सुलझाने में लगे हैं। अंततः अलग अलग किसी के हाथ सफलता नहीं लगी, पर यह स्पष्ट है कि परिवार के आकार पर आर्थिक विकास और शिक्षा का बहुत प्रभाव पड़ता है। यहाँ आर्थिक विकास का मतलब पाश्चात्य मतानुसार भौतिकवाद नहीं, जहाँ बच्चों को बोझ माना जाता है। हमारे लिए तो यह सम्मानपूर्वक जीने के स्तर से संबंधित है। यह मौजूदा संपत्ति के समतामूलक विवरण पर भी निर्भर नहीं है, वरन ऐसी शैली अपनाने से संबंधित है जिसमें 80 करोड़ लोगों को ऊर्जा का बेहतर इस्तेमाल हो सके। इसी प्रकार स्त्री शिक्षा भी है। यह समाज में एक नए प्रकार का चिंतन पैदा करेगी, जिससे सामाजिक और आर्थिक विकास के नए आयाम खुलेंगे और साथ ही बच्चों के विकास का नया रास्ता भी खुलेगा।
अतः जनसंख्या की समस्या सामाजिक है, यह अकेले सरकार नहीं सुलझा सकती। केंद्रीयकरण से हटकर इसे ग्राम ग्राम व्यक्ति व्यक्ति तक पहुंचाना होगा। जब तक यह जन आंदोलन नहीं बन जाता, तब तक सफलता मिलना संदिग्ध है। आइए से संबंधित प्रश्न है। उपयुक्त गद्यांश के अनुसार जनसंख्या समस्या के प्रति हमारे दृष्टिकोण में इसका परिवर्तन आवश्यक है। तो इसे हल करने के लिए सरकार को सख्त कदम उठाने पड़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपयुक्त गद्यांश के अनुसार स्त्री शिक्षा का सर्वाधिक लाभ निम्न में से कहाँ उठाया जा सकता है? तो यह सामाजिक सोच के परिवर्तन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपयुक्त गद्यांश के अनुसार जनसंख्या वृद्धि रोकने के प्रयासों की सफलता में मुख्यतः बाधा रही है। तो ये है जनसंख्या की समस्या के प्रति लोगों की सोच में भिन्नता। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपयुक्त गद्यांश के अनुसार परिवार के छोटा या बड़ा होने पर सबसे अधिक प्रभाव किसका पड़ता है? तो ये पड़ता है व्यक्ति के शैक्षिक और आर्थिक स्तर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपयुक्त गद्यांश के अनुसार भारत में आर्थिक विकास के लिए निम्न में से किस बात को प्रमुखता दी जानी चाहिए? तो ये अधिकतम लोगों की अधिकतम ताकत का उपयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाचना जाने आंगन टेढ़ा लोकोक्ति का सही अर्थ का चयन करें। तो इसका राइट आंसर होगा काम न जानने पर तरह तरह के बहाने लगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुरु दक्षिणा शब्द में कौन सा समास है? कर्मधारय समास, तत्पुरुष समास, अव्ययीभाव या द्वंद्व समास? इसका राइट आंसर होगा तत्पुरुष समास है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा शब्द पुल्लिंग है? दया, घटना, जड़ता या बुढ़ापा? इसका राइट आंसर होगा बुढ़ापा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए मुहावरे के अर्थ को सर्वश्रेष्ठ रूप से व्यक्त करता है। फटे हाल होना, इसका होगा गरीब होना। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कर्मधारय समास का उदाहरण नहीं है? नीलकमल, लोह पुरुष, सत्याग्रह, चंद्रमुखी। इसका राइट आंसर होगा सत्याग्रह नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। परिमार्जत, द्वारका, युधिष्ठिर, रचिता। इसका राइट आंसर होगा परिमार्जत। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह बहुत धीरे चलता है वाक्य में बहुत क्या है? क्रिया विशेषण, क्रिया विशेषण, सर्वनाम। इसका राइट आंसर होगा क्रिया विशेषण। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस शब्द में विदेशी प्रत्यय का प्रयोग नहीं हुआ है? सौदागर, कोतवाल, इत्रदान, खौफनाक। इसका राइट आंसर होगा कोतवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों में तत्सम शब्द को पहचानिए। कोयल, कुकुर, लाख या भीतर। तो ये है आपका कुकुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस विकल्प के सभी शब्द एक वचन है?
तो ये है दूध, जनता, पानी। नेक्स्ट क्वेश्चन, वाक्य पक्षियों में रात में सोया जाता है से संबंधित वाच्य कौन सा है? तो ये है आपका भाव वाच्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्द समूह में से कौन सा विकल्प योगरूढ़ शब्द का सही उदाहरण है? तो फ्रेंड्स ये है गिरधारी, घनश्याम और पंकज। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य के जीवन में आशा और डैश के क्षण को आते जाते रहते हैं, रिक्त स्थान का चयन करें सही। तो इसका राइट आंसर होगा निराशा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सड़क पर कोई खड़ा है, आपको सर्वनाम बताना है कौन सा है। तो इसमें है अनिश्चयवाचक। तो फ्रेंड्स ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमारी वेबसाइट है W dot Naukri aspirant dot com, यहाँ पर विजिट ज़रूर करें। कुछ पेजेस हैं टेलीग्राम, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, यहाँ पर आप सभी हमें फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching.